पुठो जागो रियाज करो डेली का मेसेज है आज थोड़ा लेट हो गया देने में उसका सबसे बड़ा कारण यह आप लोग जानते हैं मैं दुझे अपर में था और कल ही रात को वहां से निकलाओं दो बजे ट्रेंड में और सुबह तक अभी यहां जेस्ट डेली पहुंच इसका मेसेज भी मैंने आप लोगों को दे दिया है एक दिन मेसेज नहीं पहुंचे थोड़ा सा लेट हो जाए तो आप लोगों को कितनी खलवली मच जाती है इतने सारे मैसेज मेरे पास आगए एक सज्जन ने तो लिखा गुरुजी आज नदारद हैं कितना बढ़िया श ऐसे शब्दों का प्रियोग करते हैं गुरुजी आज नदारद हैं देखा हम सबको अलगलग गुरुप में बाट के गुरुजी घायव हो गई ऐसे शब्द का प्रियोग जब आप करते हैं तो बहुत दुख होता है कि खेर उनका एक उनकी आप ब्रिंगिन है जिन्होंने इसा लिखा मैं उनके लिए ज्यादा कुछ नहीं कहूंगा अच्छी बात है जैसा उनकी सोच है नदारद शब्द मुझे बहुत बुरा लगा जिसने भी लिखा हो वो समझ जा इस बहुत नोट को सुनके क्योंकि मैं ऐसा करता नहीं हो नदारद और नदारद हो भी जाएं जो लोग संगीत के स्टूडेंट है उन लोगों को अपने विचारों को बहुत आसानी से करना आ सकता है जैसा कि इतने दिनों से थार्ट प्रोसेस पर विचारों की जो प्रक्रिया है सब तरह से आपको समझा दिया कि किस-किस तरह के विचार आपके दिमाग में चलते हूं 24 घंटे में 60,000 से भी अधिक विचार आपके दिमाग में और हमारे दिमाग में आते हैं और जाते हैं उन में से कौन से विचार रखने जैसे होते हैं कौन से विचार कैंसल करने जैसे होते हैं यह सब आप सोयम सोच सकते हैं कि क्या आपने अच्छा सोचा क्या आपने बुर मैंने किया सोचा तो कोशिश आपकी यह रहे कि हमेशा अच्छे विचारों को रखिए और उनको उन पर अमल करिए एक विचार को जब आप कई बार अपने दिमाग में गुमा देते हैं तो उस पर क्रिया होना शुरू हो जाती है कोई विचार आता है चोटा सा जिसको अप थोड़ी सी देर में गाईव हो जाता है अगर आपने उसको कैच नहीं किया तो वो थोड़ी सी देर में निकल जाएगा फिर आप उस पर कोई काम नहीं कर सकते हैं सपोज मैं कई बार कुमेरे दिमाग में कोई लाइन आती है मैं गीत लिखूं या कोई कविता लिखूं तो लिखना शुरू कर देता हूं अगर मैंने लिखना शुरू कर दिया या उस थोट को मैंने कई बार अपने दिमाग में पकड़ा हुमाया बार बार उसको सोचा तो उस पर क्रिया होना शुरू हो जाती है मैं गीत लिख सकता हूँ और लिख देता हूँ आया और गया तो फिर दुबारा वो नहीं आता है तो विचारों को कैंद्रित करने वाला जो एक मुजिशन हो सकता है उससे बढ़के और कोई नहीं कि मुजिक में बहुत सी ऐसी बाते हैं जिसमें आपको कैंद्रिकरन करना होता है सुर पर अपना पूरा दिमाग लागाना होता है जब तक ब्रेंड में सुर नहीं बैठेगा जब तक आप उस सुर को सुनेंगे नहीं सुनने के माध्यम से सुर जो है ब्रेंड में जाता है तो जब तक आप उस सुर को ठीक से सुनेंगे नहीं तब तक आपको नहीं समझ में आप गले से नहीं बोल सकते तो बहुत केंदरित करना पड़ता अपने दिमाग को तो जब आपको सुर पर ध्यान केंदरित करने की आदत सी पड़ जाती है तो फिर आप कहीं भी ध्यान केंदरित कर सकते हैं क्योंकि आपको पता है कि ध्यान केंदरित कैसे किया जाता है अपन साथ इसाथ उसमें कौशनसी ऑचल रही है तो देखा आपके टीन बाते हो गई गळाना गभी प्ले कर रहें साथ में तो और वी जड़ा है उसी ही जगह दि हो हुआ है कि हम सही सुर लगा रहें कि नहीं और एक विचार आपने ताल पर दिया हुआ इसके अलावा सामने बैट यूई ओडियंस पर भी आपका विचार रहता है तो कितने ज्यादा केंद्रत होते हैं बहुत ज्यादा केंद्रत होने वाला है एक मुजिशियन एक सिंगर और बताओं उसके साथ साथ ओडियंस के अलावा भी आपके साथ अगर कोई औरकेस्ट्रा वाले और भी लोग बैठें वो भी बजा रहे हैं तो उन पर भी आपका ध्यान जाता है तो इतनी सारी जगे एक सिंगर जब ध्यान रख सकता है तो फिर उससे ज्यादा सधे हुए विचारों वाला और कौन हो सकता है बाकी लोग तो इतना नहीं कर पाएंगे जितना एक मुजिशियन कर सकता है एक सिंगर कर सकता है एक संगीत वाला व्यक्ति जितने ज्यादा विचारों को केंद्रित कर सकता है उतने कोई नहीं तो संगीत सीख कि चोटे से लाइन वे मैं मैं बता देता हूं कि जो सिंगर होता है उसको दस दिमाग वाला कह सकते हैं इसको 10 दिमाग वाला सिंगर होना चीए जह कोई बड़ा ही विद्वान व्यक्ति था है बाद में जब रावन मर गया उसके बाद राम ने लक्षमन को भेजा था यह कह करके कि जो वो मार रहा है वो अंतिन समय है रावन का तो इससे कुछ सिख्षा ले लो क्योंकि वह बहुत बड़ा विद्वान था राम खुद भी उसको विद्वान मालते थे शुब जी का बड़ा भक्त था क्योंकि उसके पास दस ब्रेंट थे दस सिर वाला रावन था दस सिरो में जो था रावण उसके जैसे बनना था हमको भी उसके जैसा बनना है एक musician को एक singer को जब तक आपके पास दस दिमाग नहीं होंगे तब तक आप एक सफ़ musician नहीं बन सकते हैं यह बहुत ज़रूरी है तो दस दिमाग वाला नामल बनना है आपको और अपने विचारों को केंद्रिट करना है और रियाज जरूर करना है बिना रियाज के कुछ भी प्राप्तनी होना है सिर्फ विचार आएगा और जाएगा आएगा और जाएगा thoughts are coming and going यही हो रहा है जीवन में इसलिए हम कुछ क्रियाओं में निश्फल हैं इसलिए हम क्रियाओं नहीं कर पातें विचार आया अच्छा आया उसको तुरंत पकड़ो और उस पर काम करना शुरू कर दो उसको अभ्यास में लेना शुरू कर दो रोज ऐसा करो उठो जागो रियाज करो जैखो